हलो एवरिवन, वेलकम टू HP competitive exam, आशा करता हूँ, आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्त होंगे, आज के इस video lecture में डिस्कस करेंगे question paper, जो की है हिमाचल प्रदेश इंवरस्टी का clerk का question paper, हिमाचल प्रदेश इंवरस्टी द्वारा जो है 2013 में clerk का paper जो है conduct कराए गया था clerk की post के लिए तो इसका जो है gk section हम आज के इस video lecture में डिस्कस करेंगे, इसमें अगर मैं आपको roughly overview दे देता हूँ, तो इसमें जो आपके part रहते हैं, इसमें जो subjects रहते हैं, इस paper में वो आपका gk के question रहते हैं, English के question पूछे जाते हैं, आपके math और reasoning का combine से question पूछे जाते हैं, ठीक है वहाँ पे जो है आपको इसके लाबा other study material भी आपको वहाँ पर provide करा दिया जानेगा, तो first question की तरफ हम move करते हैं, first question हमारा क्या करा रहा है, wrong tongue hydro project हिमाचर प्रदेश के किस जिले में स्थीत है, ठीक है, wrong tongue जो hydro electric project है, ये कहाँ पे स्थीत है, ये located है हमारा लाहोल स्प पूछा जाता है कि कौन सी नदी के उपर है, तो ये जो wrong tongue नाला है, speedy की एक साइक नदी है, wrong tongue नाला है, ठीक है, उसके उपर ये जो project है, वो बना हुआ है, hydro electric project, कहाँ पे located है, कौन सी district अंदर है, तो लाहोल स्पीथी के अंदर, इसकी production capacity एक से पूछी जाती है, तो 2 megawatt, इसकी जो production capacity है, वो कितने megawatt की है, तो इसकी जो production capacity है, वो 2 megawatt की है, ठीक है, इसी से मिलता जुलता एक और नाम है, shong tongue, ठीक है, ये है wrong tongue, एक इसके मिलता जुलता नाम आपको अक्सर मिलेगा, वो है shong tongue कर्चंप, ठीक है, तो ये कहाँ पे है, shong tongue, जो hydroelectric project है, वो है ठीक है, इसमें आपको confuse नहीं होना है, जो shong tongue है, वो कहाँ पे है, वो किनौर के अंदर located है, hydroelectric project, और जो आपका wrong tongue है, वो hydroelectric project आपका located है, लाहुल स्पिति के अंदर, ठीक है, एक question जो हाली के exam में देखा गया था, और important question भी है, कि हिमाचल प्रदेश में first time, हिमाचल प्रदेश सिंग द्वारा जो है, यह तुरू करवाए गया थे, ठीक है, next question तरब रूप करें, next देखिए गा, जहांजर डान्स ऑफ हिमाचल प्रदेश पिलोंग्स टू विच डिस्टिक, जहांजर डान्स है, जहांजर नरित्य है, यह कहां का है, कौन से जिले का है, कहां से है, चमबा से है, ठीक है, नाम क्या है, इसका जहांजर, इसके लावा दो और इंपोर्टेंट है, चमबा डिस्टिक के, जो है, most important है, जो आपके एक्जाम में पूछे जाते हैं, एक है किकली, एक है किकली, किकली जो डान्स है, वो भी कहां का है, वो भी जो नरित्त है, जो है, बिलों करता है आपका चमबा से, और इसके लावा धेपक, इकली और धेपक, यह कहां के है, यह दोनों है आपके चमबा डिस्टिक के, इसके लावा अगर हम कांगडा की बात करें, तो कांगडा से पूछे जाता है, जमाकडा, इसके लावा और भी है, लेकिन जो most important है, वह मैं आपको करवा देता हूं, जमाकडा, ठीक है, शिंबला से कौन सा पुचह जाता है, शिंबला से घूखती पूछा जाता है, और important है, सिर्मार का जूरी, शिर्मार का कौन सा है, जूरी लोकन रित्य कहां का है, तो यह आपका सिर्मार का है, ठीक है, जूरी हो गया तो ये 2013 में आया था पिछले साल जब अगर हम करंट ही बात करें द्रिंत क्या कौन है फाइक है कई में कर्णाइसी मिनिश्ट्र हञां गजिंग्अप प्रदेश की उम्हार मुख्य मंत्र है उन्हें आपके one day जो exam है वहाँ पे directly पूछे जाएंगे एक तो इन्होंने MSP minimum sport prize है वो लेके आए गाए और जो दूद का बहन से उसके लिए MSP लेके आए इसके लिए गाए और दूद के बहन से उसके लिए आने का लक्षे कब तक रखा गया है तो 2026 तक कब तक 2026 तक और इसके लावा जो अभी पंदरा सुर्पे वाली scheme चली हुई है माचल प्रदेश में जो माता बहनों को महिलाओं को जो है 15 सुर्पे दिये जाएंगे उससे क्या-क्या बनेंगे आपके ठीक है वह इंपोर्टेंट रहेगा एक तो डिरेक्टली आपको scheme का नाम याद रखना है और second जो question वहां से बनेगा वो पुछेगा age और यह most important है age जो है minimum तो सब को पता है 18 साल से लेके है लेकिन maximum कहां तक है 60 years ठीक है 18 से 60 तक और इसके लावा जो पूछा जा सकता है वो है कि इस पर सालाना कितने पैसे खर्चोंगे तो सालाना जो हमारा 800 क्रोड रुपए का इस सीमा का जो है टच करते हैं कौन-कौन सी सीमा जो है अपनी उसके साथ माटते हैं हिमाचल प्रदेश के साथ तो हिमाचल प्रदेश के साथ जो सीमा टच होती है उसमें आता है हमारे जम्मु एं कश्मीर अर्याना आ जाता है पंजाब आ जाता है उत्तर प्रदेश आ जाता ह हिमाचर प्रदेश का जो total boundary share है वो कितना है आपका totally जो boundary line है हिमाचर प्रदेश की 1170 km इसके इलाबा जो दो question आते हैं एक तो आता है यूत्तर प्रदेश से उत्तर प्रदेश किस जिले के साथ अपनी सीमा साजी करता है that is सिर्मौर डिश्टिक हिमाचर प्रदेश का कौन सा जिला उत्तर प्रदेश के साथ अपनी सीमा साजी करता है तो सिर्मौर जो जिला है हमारा उसकी जो सीमा है उसकी जो boundary है वो touch करती है हमारी कहां पे उत्तर प्रदेश के साथ और इसके लावा जो most important आता है कि जो सारवादी जिलों के साथ अपनी सीमा साजा करता है वो है पंजाब हिमाचल प्रदेश के 5 ऐसे जिले हैं जिनकी सीमा साजी होती है किसके साथ पंजाब डिश्टिक के साथ पंजाब स्टेट के साथ 5 डिश्टिक्स है हिमाचल प्रदेश के next question तरह भूंबू करें next day who was the first governor of हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश के पहले गवर्नर कौन थे अगर मैं इसको पूछू कि हिमाचल प्रदेश के पहले गवर्नर कब बने थे 1971 ठीक आपको पता है गवर्नर कहा का होता है गवर्नर होता है जहां पर राज्य होता है तो हिमाचल प्रदेश राज्य कब बना था राज्य बना था हिमाचल प्रदेश 25 जनबरी 1971 25 जनबरी 1971 क्या हुआ था हिमाचल प्रदेश को पूर्ण राज्य का दरजा मिला था उसी समय जब कोई अगर के अंदर सासित परदेश है, वहां के रास्टर परदी द्वारा, उफ पर कोई अदर हाइयर वहां पर पर पॉइंट किया जाता है, तो अगर बात करें गवर्नर की गवर्नर ऑफ हिमाचरवर्ते स हिमाचरवर्देश का पहला गवर्नर कब बना drag click option number B यहां पर right answer हो जाए हिमाचल प्रदेश के पहले गवर्नर को उन थे S चक्रवर्ती यहां से directly अगर पुछा जाए आप से कि किस वर्स जो है हिमाचल प्रदेश के पहले गवर्नर बने थे वो तो बने थे 1971 को क्यों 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 कि फर्स लेडी गवर्नर ओफ हिमाचल प्रदेश ठीक है पहली वुमेन गवर्नर ओफ हिमाचल प्रदेश या फिर हिमाचल प्रदेश की पहली महिला रज्यपाल कों थी उनका नाम था शीला कॉल उनका नाम क्या था शीला कॉल शीला कॉल जो थी वो हिमाचल प्रदेश की क्या पहली महिला गुवर्नर थी महला रज्यपाल थी अगर हम वर्तमान में बात करें वर्तमान में हिवाचा प्रदेश के गुवर्नर कौन है तो वर्तमान में है शिप प्रसाद शुकला जी अभी कौन से है शिप प्रसाद शुकला जी अच्छा एक क्वेश्चन आपके लिए है क की घेफांग गलेशियर वो कहा पे स्थित है तो गेफांग जुटी के नदर की को देखने को मिलेंगे ठीक है लाहॉल के जो है एक प्रसीद देपता है ठीक है उनके नाम पे इनका नाम रखा गया है गेफाउंग ग्लेसियर एक क्वेशन डारेक्टली यहां से क्या पूछा जाता है कि इसकी जो सेप है वो सिज्जो लेंड का जो मैटर हॉन है उससे मिलती हुई है ठीक है हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा ग्लेसियर कौन सा है उसका नाम ही है बड़ा शिगड़ी ग्लेसियर हिमाचल प्रदेश के अगर ग्लेसियर की बात करें जो सबसे बड़ा ग्लेसियर है हिमाचल प्रदेश का उसका नाम कहा है उसका नाम है बड़ा शिगड़ी ग्लेसि तो आपको इसी से आद हो जाएगा कि बड़ा से बड़ा शिवडी ग्लेशियर हिमाचाप देश का सबसे बड़ा ग्लेशियर है ये भी कहाँ पर कुईटिड है इतना I hope आपको clear हो गया होगा इसके एलाबा अगरम बात करें वोना पानी ग्लेशियर कहां पर है वो भी जो पत मिलाया गया था तो कोटकाई को जो है ब्रिटिस सम्राज्य में मिलाया गया था 1828 में कब 1818 आप्सिन नम्बर कौन सा बन जाएगा हमारा यहां पर राइट अंसर हो जाएगा कौन सा रिष्टिक में है तो शिम्लाइट इस्टिक में पढ़ती है 1815 में जब गोर्खा और ब्रिटिस का यूद्ध हुआ था उस समय इसको दे दिया गया था राजा रंजीत सिंग को राजा जो रंजीत सिंग थे उनके अंदर आगी थी कब 1815 में 1828 में ब्रिटिसर के अंदर आगी और 1907 में जो है बारत सरगार के अंतरगत आगी इसके लावा और जो इंपोर्टेंट कुछी जाती है इंगलिस की जो लिपी है इस रोमन और जो मोस्ट इंपोर्टेंट है वो है पंजाब की जिसको मुठा जाता है वो है घुब मुखी तो पहाडी जो लट्वेट है जो एक्शल्स और सेंगी है अभी जो हम पहाड़ी लिगते है done देवनागरी में ही पहाड़ी लिख देते हैं लगिन जो हमारी actual पहाड़ी लिपी है that is टांकरी लिपी वो जो है ना तो हमें पढ़ाई जाती है स्कूलों में ठीक है तो ये थोड़ी विलूप्त हो रही है क्योंकि हमें भी नहीं पता इसके बारे में इसके जो अक्सर होंगे आप देखेगा इसको गूगल करके इसके जो अक्सर है वो गुर्मुकी जैसे पंजाबी के अक्सर है उससे मिलते जुलते हैं ठीक है जो पहले हमारे बनिया होतेते थे पहाडी जो हिसाब कताब करते थे दुकाननों का वो इस लीपी का यूज करते थे उसके बाद जो है पहाडी कुछे गरंतीस में लिखे गए तो पहाडी की जो लीपी है जो एक्चुर लीपी है that is टांकरी लीपी ठीक है next question तरफ हम मूब करें next है किस विक्ति ने 1830 में सिम्ला को गर्मियों की राजधानी है वो गोसित किया था तो लॉर्ड जोन लॉरेंस option number कौन सा बन जाएगा हमारा यहां पर option number B हमारा यहां पर राइट अंसर हो जाएगा 1864 में summer capital बना था शिम्ला 1864 से लेके 1947 तक कब तक 1947 तक जो है हमारा summer capital रहा किसके द्वारा जो है की गई थी तो जॉन लॉरेंस द्वारा summer capital इसको डिखले किया गया था इसको राजधानी बना दिया गया था इसके लाबा और जो है शिम्ला क्या रहा था 1870 से 1977 तक आपको याद करना है 1870 से लेके 1907 तक जो है हमारा शिम्ला जो पंजाब state थी जो पंजाब government थी उसकी summer जो कारल्य था गर्मियों का जो कारल्य था वो कहां पे था शिम्ला में पंजाब government का ठीक है नेक्स देखिया भारती अरजर्ब bank के वर्तमान governor कौन से है जो हमारा RBI है सभी बैंकों का जो bank है that is RBI रिचर बैंक ऑफ इंडिया इसका जो head है that is सक्तिगानदास कौन है सक्तिगानदास option number B हमारा यहां पर right answer हो जाए इससे दो तिन question बनते है एक तो RBI के स्थापना कब हुई थी तो 1935 1 April 1935 जो है RBI आया था एक directly question बनता है कि first governor कौन थे RBI के तो Osborne Smith ओ ऐस लिख रहा हूँ Osborne Smith जो थे first जो क्या थे इसके RBI के governor थे और जो सक्तिगानदास है वो वर्तमान में है इससे पहले किसको थे यानि कि सक्तिगानदास ने किसको replace किया तो उनका नाम था उर्जित पते अच्छा इसके लावा Osborne Smith जो थे वो first थे लेकिन एक और question क्या आता है इससे मिलता जो था first Indian पहले भारतिया पहले भारतिया जो की RBI के governor बने that is CD Desmuk that is CD Desmuk ये जो थे पहले भारतिया थे जो RBI के governor बने कब बना था ये RBI आपका 1 April 1935 को उसका कारेकाल कितना होता है कमेंट करके बताईगा मैं आपके कमेंट में ही आपके जो अंसर होगा उसको reply कर दूँगा next day here who is the ex-officio chairman of Niti Aayog Niti Aayog का जो पदेन अध्यक्स होता है वो कौन होता है यहाँ पे लिखा होए है यहाँ पे नाम दे रखे है लेकिन डारेक्टली जो question आता है वहाँ पे आ जाता है प्रदान मंत्री ठीक है मुख्या मंत्री या फिर finance minister home minister आपको याद करना है जो निती आयोग होता है उसका जो अध्यक्स होगा वो होगा भारत के प्रदान मंत्री जो भी करन्ट टाइम में भारत के प्रदान मंत्री होंगे वो ही जो है निती आयोग के अध्यक्स होंगे तो अभी वरतमान में भारत के प्रदान मंत्री निरेंदर मोदी ये थे तो जो है यहाँ पर option no.B हमारा यहां पर Right Answer हो जाएगा ठीक है नीतिय आयोग का जो परदेहन अध्यक्स है वो यहां पर क्या हो जाएगा निती आयोग की जो फुल फॉर्म है National Institute for Transforming इंडिया कब बना था? 2015 में आया था निती आयोग कब अस्तित्तम में आया थो निती आयोग 2015 में आया किसको रिप्लेस किया इसने इसने जो मारा planning commission था योजना आयोग था उसको जो है इसने replace किया planning commission इसने आयोग के बारे में अकसर पड़ा होगा आपने जो हमारी पंच वर्सी योजना चलती थी तो उस आयोग को खदम कर दिया गया उसके बाद उसको पंच वर्सी योजना बंद हो गई उसके जो है उसको replace करके कौन सा आयोग हाया? निती आयोग है ठीक है? एक्स वर्सी तरब हम मूग करें एक्स देखिया इमाच अप्रदेश के किस जिले में जनसंख्या गनत्तव सर्वदिक है? यानि कि सबसे ज़्यादा जन गनत्तव कहां पे है population density कौन सी टिस्टी के अंदर है that is हमीरपूर्ट option number कौन सा हो जाएगा हमारा option number A हमारे यहां पे राइटन सा हो जाएगा यहां की जो population density है वो है 407 सबसे कम कहां की है? सबसे कम है lahol and speedy lahol and speedy की population density है वो है 2 ठीक है? अगर हम पुछें सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहां पे है तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या है कांगडा में ठीक है? अभी population density होती क्या है? जनसंख्या गनत्व होता क्या है? आप बोलो कि तरह आपने कहा कि सबसे ज़्यादा population कांगडा में है लेकिन गनत्व की बात करते हैं तो हम कहते हैं कि हमिर्पुर का जो population हो कोई स्टेट हो आपका कोई डिस्टिक हो या कोई पर्टिकूलर एरिया हो कोई पंचायत हो ठीक है उसकी अगर आपको density निकालनी है तो उसके टोटल population कितनी है? डिवाइड वाइड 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 वहाँ का टोटल एरिया कितना है? ठीक है? माल लीजिए कहीं कि जो population है वो 100 है और एरिया है 50 किलोमेटर का इसकी जो population आ जाएगी जो इसकी density आ जाएगी वो आ जाएगी 2 व्यक्ति प्रति वर किलोमेटर ठीक है? इसकी जो population density वो कितनी आ जाएगी 2 व्यक्ति प्रति वर किलोमेटर यानि हमीरपूर में जो घनत्व है वो सबसे ज़्यादा है गनत्व का मतलब है घनापन जैसे हम बालूते हमारे घने वैसे ही घनापन इसी तरिक के से आपस को याद करोगे यहाँ पर जानी की सबसे ज़्यादा घनी अबादी कहां की है कौन से डिस्टिक की है that is हमीरपूर और सबसे कम कहां पर है लाहौल स्पिती नेक्स्ट क्वेशन तरफ दिखें नेक्स्ट हमारा वेर इस दो ओरीजन ओफ चिनाव रिवर चिनाव नीदर कहां से निकलती है बारा लाच्चा पास ऑप्सन नंबर कौन सा बनेगा ऑप्सन नंबर डी हमारा यहाँ पर बन एक नदी का नाम है चंद्रा नदी और प्लस दूसरी नदी का नाम है भागा नदी चंद्रा और भागा एक साइट से चंद्रा आती है दूसरी साइट से आपकी भागा नदी आएगी यहाँ पर मिलेंगी that is place called as तंडी इस जगा का नाम क्या है इस जगा का नाम है तंडी व जनाब का जो original नाम था, जो पुराना नाम था, वैदिक नाम था, that is आश्किनी, यह भी अक्सर एक्जाम में पुछा जाता है, अच्छा नदियों से अगरम बात करें हिमाचल प्रदेश की 5 मुख्य नदियां है, आप सभी को पता है, एक पुछा जाता है हिमाचल प्रदेश में 320 किलोमेटर, अगर हम बात करें, आपकी सबसे बड़ी नदी, that is चिनाब रिवर, चिनाब रिवर हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नदी है, 122 किलोमेटर हिमाचल प्रदेश में बहती है, सबसे छोटी रिवर, that is यमना रिवर, कौन सी यमना, यह कितनी है, यह लग length जो है वो ज़ादा है जिसकी length ज़ादा है that is Satluj River 320 लेकिन बड़ी नदी का क्या मतलब है यहां पर जिसमें पानी की क्षमता ज़ादा है पानी किस नदी में ज़ादा है that is चिनाव रिवर में जो है पानी ज़ादा है इसलिए उसको बड़ी नदी कहते हैं लेकिन अगर लंबाई की तरफ देखें तो लंबाई में जो है आमारी Satluj जो रिवर है वो लंबी है ठीक है next question देखेंगा यह अंतिम question है इसके बाद मैस सुरू होता है मैं कोचिज करूँगा जल्द इसका दूसरा पार्ट यह आपको प्रवाइड कराऊं next है यहां पर जन्व इश्वास के अंसार सुतुद्र नदी सुतुद्र किसका ओल्ड नेम है यह सत्लूज नदी का सत्लूज रिवर है उसका ओल्ड नेम है सुतुद्र रिवर या स्तुद्री नदी को मांस्रोबर जील से जो है हिमाचर प्रदेश में लाने का शरेक इसका गया है तो रिशी जमदागनी को प्रदेश की सबसे बड़ी नैचरल लेक कौन सी है डैट इस रेनुकाजी लेक कहां पर है लुकेटिड शिर्मौर के अंदर और मैनमेड यानिकी कृत्रिम जो इनसान ने बनाई है वो है गुरु गोविंसागर जील जो कहां पर है बिलासपूर के अंदर और सबसे बड़ी प्रकृतिक जो भगवान ने मनाई है कुद प्रकृतिकी बनी हुई है वो है शिरी रेनुकाजी लेक कहां पर लुकेटिड है शिर्मौर डिश्टिक अंदर आज के लिए बस इतना ही आपके अधर कोई क्वैरी है इससे कोई और डाउट है आप कमेंट कर सकते हैं आज के ल